नमस्कार, मैं हूँ लश्मी संकर्चक्धारी और आप देख रहे हैं The News Network देवगाओं की रहने वाली मृतिका कुसुमलता को नया दिलाने बड़ी संख्या में आदिवासी समाज लोग फिंगेश्वर थाना पहुंचे देखिए क्या है पुरा मामला खास रिपोर्ट पे कुसुमलता द्रू महाविद्याले फिंगेश्वर में बीए सेकेंडियर की हुनार चात्रा थी गरिया बंजिले की देवगाओं की आदिवासी कॉलेज शात्रा मृतिका कुसुमलता को अब नया दिलानी सैक्लों की संख्या में आदिवासी समाज की लोग फिंगेश्वर थाना और तहसिल कारेले पहुँच कर मामले में कारवाही की मांग किये जानकारी के अनुशार पर 23 दिसंबर के तिन कुसुमलता को संदिक्ध हालत में फिंगेश्वर सरकारी अस्पताल में गाओं कही एक लड़का लाकर छोड़ा जार सेवन होने का कारण पता चला और यूती की गंभीर हालात को देख उसे महासमुन चिला अस्पताल रिफर कर दिया जहां कुसुमलता की मौध हो गई जब परिजनों को अचानक पता चला तो हत्य की आसंखर जहिर करते हुए गाओं के ही एक वक धरम चंद साहू पर कई सवाल खड़े कर दियें ये वही वक है जो संदिक्ध हालत में कुसुमलता को फिंगेश्वर होस्पिटल में छोड़ा था समाज के लोगों ने बताए कि कुसुमलता की संदिक्ध मौत महासमुद जिला अस्पताल में होने के दस दिन बाद भी जिले से नाकेश डायरी आया है और ना ही फिंगेश्वर थाना में कारवाही आगे बढ़ा है आज की लड़की देवगाओं के रहने वाली कुसुमलता का तेईस तारीक को घटना हुआ संदिक्ध मौत होने का जिसको हास्पिटल में लाया गया और हास्पिटल में धरमलाल साहू नामक लड़के ने उनको लाक करके छोड़ के भग गया जिसके कारण लड़की की संद्यास्पद मौत होने का जो इस्तिती है और उसमें समाज काफी आक्रोसित है और महासमुन जीला से अभी तक के रिपोर्ट आया नहीं है डायरी नहीं आया है और नहीं थाना में एफायार किया गया है जिससे लेके हमारे आदिवासी समाज में है काफी आक्रोस है अगर माल ले पाँच दीन की हम दिवस पादिवस की अल्टिमेटम दिए है अगर पादिवस में एफायार दर्ज नहीं होती है तो हमारा जो समाज है सडक में आन्दोलन करेंगे चक्का जाम करेंगे धरनप्रदर्शन करेंगे और वही मिर्तिका के परिजन कुशुमलत की हत्य का आशंकर जताकर गाउं के धरम चन सहु पर आरोप लगा रहे हैं परिजन के अंदर कारवाही नहीं होने पर चक्का जाम और उग्र आंदोलन के चेताओं ने समाज के लोगों ने दिया है को सचनामले! सचनामले! क्परा दिच को सचनामले! सचनामले! सचनामले!